Hello skibidi toilet lovers, तो यार जैसा कि तुम लोग जानते ही होंगे कि skibidi toilet के बाद Dom studio के न्यू एपिसोड लगातार आते ही जा रहे हैं, तो इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना इस बार Dom studio के एपिसोड्स का एनालिसिस कर दिया जाए, यानी एक्सप्लेन कर दिया जाए उन्हें भी। तो इसलिए इस वीडियो में हम Dom studio के एपिसोड थर्टी टू थर्टी एट को एक्सप्लेन करेंगे। एंड वीडियो के लास्ट में मुझे तुम लोग से थोड़ी सी बातचीत करनी है, बस थोड़ी सी करनी है। फिलहाल अभी अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो एपिसोड थर्टी के स्टार्ट होते ही हमें counter titan and titan cameraman की खतरनाक फाइट देखने को मिलती है, जहां titan cameraman काउंटर टाइटन को हवा में उड़ा ले जाता है और फिर बहुत तेजी से उसे जमीन पर पटक देता है और फिर उसे मार ही रहा होता है कि तभी काउंटर titan cameraman के हाथ पकड़ लेता है और titan cameraman की बॉडी में से अपनी शॉवर्ड को आर पार कर देता है। लेकिन तभी टाइटन टीवी मैन अपनी टेलीपोर्टेशन पावर से काउंटर टाइटन का गला काट देता है, जिसे काउंटर टाइटन बड़ी आसानी से जोड़ भी लेता है। और फिर अल्फा फीमेल आ जाती है एंड titan cameraman से बोलती है तुम कितनी बुरी तरह हारे हो, अब हमारे पास पूरी धरती है कब्जा करने के लिए। बट तभी पीछे से टाइटन क्लॉकमैन आ जाता है और काउंटर टाइटन के पीछे से उसे शॉवर्ड से मार देता है। लेकिन तभी अल्फा फीमेल काउंटर टाइटन को उसके रेज मोड एक्टिवेट करने का ऑर्डर दे देती है और काउंटर टाइटन साइज में बड़ा होता जाता है। लेकिन टाइटन क्लॉकमैन उसे अपनी एबिलिटीज की मदद से चकमा दे देता है और काउंटर टाइटन को पूरी तरह मार डालता है और फिर वो अल्फा फीमेल को अपने हाथ में पकड़ के उठा लेता है। And alpha female titan Clockman से बोलती है कि तुम्हें इसकी सजा भुगतनी पड़ेगी, तुम नहीं जानते कि तुम किससे पंगा ले रहे हो, और थोड़ी देर में ये सब बोलकर गायब हो जाती है। And titan Clockman titan T V man को रिपेयर कर देता है। एंड इस एपिसोड के लास्ट में हमें दिखता है कि काउंटर टाइटन की डेड बॉडी में से एक मकड़ी बाहर आती है और वही एपिसोड एंड हो जाता है। एपिसोड थर्टी वन के स्टार्ट होते ही हमें टीवी मैन की गाड़ी दिखती है, जिसमें स्पीकर मैन, कैमरामैन और टीवी मैन होते हैं। ये लोग अपनी मौज मस्ती करते हुए जा रहे होते हैं कि तभी इनके पीछे skibidi toilet की गाड़ी और हेलीकॉप्टर लग जाते हैं। एंड ये लोग गाड़ी का बूट खोलकर एकदम हॉलीवुड की मूवीज की तरह फाइट करने लग जाते हैं। और भाई मतलब क्या ही तगड़े फाइट सीन दिखाए गए हैं यार इस एपिसोड में, एकदम नेक्स्ट लेवल। एंड तभी लड़ते लड़ते स्पीकर वुमेन ट्रेन की पटरी पर आ गिरती है और सामने से ट्रेन भी आ जाती है। बट तभी कैमरामैन स्पीकर वुमेन को पता नहीं कहाँ से लाइट की स्पीड से आके बचा लेता है। एंड तभी ये लोग लड़ते झगड़ते बचते बचाते पहुंच जाते हैं skibidi बेस पर अपनी फाइनल बैटल के लिए। और तभी हमें दूसरे सीन में दिखाया जाता है कि टाइटन क्लॉकमैन कैसे skibidi toilet की बैंड बजा रहा होता है। एंड तभी उसके पास और titan cameraman and titan speakerman के पास फाइनल फाइट का मैसेज आ जाता है और ये लोग सब छोड़ छाड़ कर skibidi बेस पर चले जाते हैं। और लास्ट में हमें दिखता है कि कुछ कैमरामैन एक गेट को खोलने की कोशिश कर रहे होते हैं एंड तभी ये एपिसोड भी एंड हो जाता है। एंड एपिसोड थर्टी टू स्टार्ट होता है एक खतरनाक लड़ाई के साथ, जहां पर एक कैमरामैन अपने होश गवा बैठता है और उसे पीओवी कैमरामैन घूंसे मारकर ठीक करने की कोशिश करता है, लेकिन वो ठीक नहीं होता। तो पीओवी कैमरामैन उसकी प्लाज्मा गन लेकर skibidi टॉयलेट्स पर टूट पड़ता है, लेकिन उसके टूट पड़ने से फाइट में कुछ ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि वहां C pen, pencil man and Clockman जैसे फाइटर्स ऑलरेडी लड़ रहे होते हैं। लेकिन तभी वहां skibidi टॉयलेट्स के हेलीकॉप्टर आ जाते हैं और ब्लास्ट होकर नीचे गिरने लग जाते हैं, लेकिन सी पेन उन हेलीकॉप्टर से पेंसिल एंड क्लॉकमैन को बचा लेता है। लेकिन तभी हमें दिखते हैं कमांडो टॉयलेट, जो कि कैमरामैन पर हमला कर रहे होते हैं, लेकिन अपना P O V cameraman commando toilets को एक पिन निकाल कर दे देता है और वो किसी बॉम्ब की तरह फट जाते हैं। और तभी वहां एक skibidi टैंक आ जाता है जिसे कैमरामैन अपनी रॉकेट लॉन्चर से फोड़ देता है और पिक्चर में तभी एंट्री हो जाती है titan cameraman की, जो एक टैंक को उठाकर फेंक देता है और बाकी बचे हुए टॉयलेट्स को टाइटन टीवी मैन पेल देता है। और तभी ये लोग पीछे देखते हैं और इन्हें दिखाई देता है skibidi टॉयलेट्स की एयरफोर्स आर्मी, जो आने से पहले ही खत्म हो जाती है क्योंकि यहाँ पर टाइटन क्लॉकमैन की भी एंट्री हो चुकी है। एंड इसके बाद ये तीनों टाइटन्स हाथ मिलाते हैं और चले जाते हैं skibidi toilet बेस की तरफ। एंड एपिसोड तैंतीस में हमें स्टार्टिंग में दिखता है स्केलेटन टॉयलेट और उसकी आर्मी, और दूसरी तरफ खड़े होते हैं हमारे टाइटन्स, जिसमें से titan T V man boxer toilet से बॉक्सिंग करने लगता है और titan cameraman लावा टॉयलेट को मारने लग जाता है। एंड इन्हें मारकर titan cameraman and titan T V man skeleton toilet को मार देते हैं। एंड ये सब देखकर टाइटन क्लॉकमैन ताली बजाने लगता है और titan cameraman को रिपेयर भी कर देता है। पर तभी वहाँ कोई चीज बहुत तेज उड़कर आती है और टाइटन्स को मारने लग जाती है, लेकिन टाइटन क्लॉकमैन अपनी एबिलिटीज की मदद से उसको स्लो करके उस एंटिटी को पकड़ लेता है। एंड तब उनको पता चलता है कि वो रेड स्केलेटन टॉयलेट है, बट तभी वो वहां से भाग जाता है। एंड थोड़ी ही देर में skibidi बेस ओपन हो जाता है और जमीन के नीचे से बहुत सारी मिसाइल्स ऊपर आने लग जाती हैं, लेकिन तभी टाइटन क्लॉकमैन टाइटन क्लॉकमैन अपनी एबिलिटीज को यूज करके टाइम को रोक देता है, पास्ट में ले जाकर skibidi बेस के चारों तरफ एक एनर्जी शील्ड बना देता है। लेकिन अब एंट्री हो जाती है skibidi साइंटिस्ट की। एंड तभी हमें दस घंटे पहले की स्टोरी दिखाई जाती है, जहां हमें दिखता है कि skibidi साइंटिस्ट skibidi बेस में एंटर करता है और फिर अपने सूट से बाहर आकर अपनी आर्मी इंस्पेक्शन करने जाता है, जहां उसके अधमरे सोल्जर्स को दुगना पावरफुल बनाया जा रहा था उन्हें अपग्रेड करके। एंड थोड़ी ही देर में skibidi साइंटिस्ट एक और साइंटिस्ट से मिलने चला जाता है जो कि बेसिकली लंगड़ा होता है और व्हील चेयर पर चलकर आता है और skibidi साइंटिस्ट को जिंदा देखकर चौंक भी जाता है और बोलता है कि कमांडर हम सबसे मिलना चाहते हैं, सबसे मिलना चाहते हैं। और फिर ये लोग लैब में चले जाते हैं जहां इन्हें लियोनार्डो मिलता है एंड लंगड़ा साइंटिस्ट तीन और लोगों को जिंदा कर देता है, जिसमें से एक ग्रीन वाले का नाम बिली होता है। और ये लोग जागते ही पूछते हैं कि हमें कितने दिनों के बाद जगाया है। फिर लंगड़ा साइंटिस्ट बोलता है कि बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा टाइम हो गया, हम लगभग खत्म हो गए हैं। और इसके बाद ये लोग कमांडर के पास जाने लगते हैं। एंड इनमें से एक लड़की बोलती है लगता है टाइटन क्लॉकमैन हम सब पर भारी पड़ रहा है। तभी इनका एक साथी बोलता है कि उसे मारने का क्या प्लान है। तो इस पर लंगड़ा साइंटिस्ट बोलता है कि हम उसे नहीं मार पाएंगे। इसी बात पर गुस्सा होकर वो लंगड़े साइंटिस्ट पर गुस्सा करने लग जाता है और लंगड़ा साइंटिस्ट बोलता है कि वो लोग लड़ाई जीतेंगे पर ये पूरी जंग हम जीतेंगे। और फिर लंगड़ा टाइटन अपनी वॉर स्ट्रेटेजी बताते हुए बोलता है कि हम लोग टाइटन क्लॉकमैन को मारेंगे नहीं बल्कि उसे एक जगह बंद कर देंगे और फिर जीमैन अपोकलिप्स को लॉन्च कर देंगे और ऐसा करके हम वॉर जीत जाएंगे। और फिर उसके बाद ये लोग क्लॉकमैन की टाइम वाली एबिलिटी के ऊपर बातें करने लगते हैं। एंड फिर लंगड़ा साइंटिस्ट बोलता है कि let specify your roles for the final battle. And फिर इस एपिसोड के लास्ट में हमें कमांडर भी देखने को मिलता है जो कि किसी बहुत बड़े विलन से कम नहीं लग रहा होता।
And episode thirty four start होते ही हमें Titans and Skibidi toilet and skeleton toilet के बीच एक घमासान युद्ध देखने को मिलता है, जहां स्केलेटन टॉयलेट बहुत तेज उड़कर titan cameraman को मार रहा होता है। titan cameraman उसे अपने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक से पकड़ लेता है और उसे बहुत मारता है। एंड फिर skeleton toilet and scientist toilet भाग जाते हैं। एंड एपिसोड थर्टी फोर के पार्ट टू में हमें एपिसोड सिक्स का सीन दिखाया जाता है, जहां मैग्नेट टाइटन क्लॉकमैन को डैमेज कर देता है। एंड फिर हमें इस सीरीज में एक नया कैरेक्टर दिखता है जो है फोटो कैमरामैन। एंड तभी सीपेन बोलता है कि हम मदद नहीं कर पाएंगे, हम नंबर्स में ज्यादा नहीं हैं, समझो इस बात को, हम सिर्फ क्लोन बना पाएंगे। एंड फिर पेनमैन अपनी पेंसिल से ड्रॉ करके एक और नया कैरेक्टर बना देता है। एंड तभी सी पेन को skibidi toilet के सीक्रेट शेल्टर्स के बेस मिल जाते हैं और पेनमैन अपने क्लोन्स के साथ वहां चला जाता है, जहां हमें क्लियरली ह्यूमंस दिख जाते हैं एंड कुछ फुटबॉल खेलते हुए बच्चे, लेकिन इन इंसानों को skibidi toilet के अंडर में रखा गया था। एंड फिर हमें एक लड़की दिखती है जो अपनी मम्मी पापा की फोटो देखकर इमोशनल हो रही थी एंड वो अपनी मदर से बोलती है कि वो अपने पापा को बहुत मिस करती है, उन्होंने मेरे बर्थडे पर वापस आने का वादा किया था। एंड इस पर बेथनी की माँ बोलती है कि लेकिन तुम्हारे बर्थडे तो कल है। एंड फिर हमें दो skibidi toilet दिखते हैं जो आपस में बात कर रहे होते हैं। उनमें से एक बोलता है कि उन लोगों को और गार्ड्स को यहाँ भेजना चाहिए, हम लोग यहाँ क्या ही कर लेंगे। तभी दूसरा गार्ड बोलता है लेकिन दूसरे टॉयलेट्स तो सही से बोल ही नहीं पाते, वो बस लड़ना जानते हैं। ये लोग इतनी बात कर ही रहे होते हैं कि तभी वहाँ सीपेन और T V man and pen man पहुंच जाते हैं और फिर ये दोनों टॉयलेट शॉक हो जाते हैं और बोलते हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है, इस जगह के बारे में किसी को नहीं पता। और बोलता है कि इस जगह के बारे में तब तक किसी को नहीं पता चल सकता जब तक यहाँ अंदर से सिग्नल कोई ना भेजे। और इतने में ही इन दोनों को मार दिया जाता है और इनके साथियों को भी। और इतने में ही वहाँ एक इंसान आ जाता है जिसे सीपेन मौत के घाट उतार देता है। और इतने में ही इस पूरे इलाके में भगदड़ मच जाती है और ये सीपेन सारे इंसानों को एक जगह इकट्ठा खड़ा कर देता है, लेकिन वो बच्ची कहीं छुप जाती है। सीपेन ने इन सब इंसानों को मारने के लिए इकट्ठा कर दिया था, लेकिन फोटो कैमरामैन सीपेन को समझाता है कि ये लोग हार्मलेस हैं, ये निर्दोष हैं, इन्हें मत मारो। लेकिन ये चूतिया सीपेन रोबोट बोलता है कि इंसानों जैसी कोई चीज नहीं होती, ना ही ये मेरे डेटा में है, मुझे लगता है कि मैंने कभी इंसानों को नहीं देखा। एंड तभी फोटो कैमरामैन उसे समझाता है कि ये लोग हार्मलेस हैं। चूतिया सीपेन बोलता है कि सॉरी भाई साहब, लेकिन इस दुनिया में कोई चीज ऐसी नहीं है जो हार्मलेस हो। ये लोग ह्यूमन skibidi toilet हैं, चाहे ये वीक हो या स्ट्रॉन्ग, बच्चे हो या बूढ़े, अगर हमें फ्यूचर की प्रॉब्लम्स को अवॉइड करना है तो इन सबको हमें मारना होगा। एंड इतना कहते ये सीपेन सारे निर्दोष इंसानों को मार डालता है और ये सब देखकर पेनमैन काफी डिसअपॉइंट हो जाता है। एंड तभी हमें उस बच्ची के मम्मी पापा की फोटो दिखती है और उस बच्ची का बाप लिटरली सारे skibidi टॉयलेट्स का कमांडर होता है। एपिसोड पैंतीस में शुरू होते ही हमें titan cameraman दिखता है जो skibidi डॉग से लड़ रहा होता है और एक कुत्ते titan cameraman के पीछे लिटरली हाथ पैर सब धो के पीछे पड़ जाते हैं, बेचारे के पैरों में काटने लग जाते हैं। लेकिन तभी टाइटन क्लॉकमैन इनके पैरों पर फायरिंग कर देता है, बट इन skibidi डॉग्स के पास होती है अपनी शील्ड। बट फिर टाइटन क्लॉकमैन इन skibidi डॉग्स के सर में शॉवर्ड फेंक के इन्हें मार डालता है। लेकिन ये skibidi डॉग्स titan cameraman के ऊपर ज़ॉम्बीज की तरह टूट पड़ते हैं और titan cameraman को नोच नोच कर खाने लग जाते हैं। और ये skibidi डॉग्स titan cameraman को ऑलमोस्ट मारने ही वाले होते हैं, तभी टाइटन स्पीकरमैन की एंट्री हो जाती है। Sorry sorry upgraded titan speakerman की एंट्री हो जाती है और ये आते ही इन चूतियों को मार डालता है, बचे हुए skibidi डॉग्स को अपने गिटार से मार डालता है उन्हें बजा बजा कर। वैसे टाइटन स्पीकरमैन आजकल कुछ ज्यादा ही कूल नहीं बनता जा रहा।
एंड फिर ये दोनों वहां से चले जाते हैं। एंड सीपेन भी टाइटन क्लॉकमैन को वहां अकेला छोड़कर चला जाता है। फिर हमें सिक्योरिटी ऑफिस का पी ओ वी दिखता है, जहां अपने सारे पेंसिल मैन्स को skibidi गार्ड्स मार डालते हैं। एंड तभी एक skibidi गार्ड दूसरे साइंटिस्ट टॉयलेट को फोटो देता है, जिसमें हम लोग क्लियरली मोमो हॉरर टॉयलेट को देख सकते हैं। एंड तभी ये गार्ड बाहर चले जाते हैं, जहां अल्फा फीमेल आ चुकी होती है और आकर बोलती है, मुझसे मत डरो, मैं तुम्हारी दुश्मन नहीं हूँ, बल्कि तुम्हारा और मेरा तो एक ही दुश्मन है। लेकिन तभी ये दोनों गार्ड्स अल्फा फीमेल को मारने चले जाते हैं और बेचारे खुद ही मर जाते हैं। एंड फिर बचा हुआ गार्ड एक हॉरर टॉयलेट को अल्फा पर हमला करने का ऑर्डर दे देता है, लेकिन अल्फा फीमेल तुरंत काउंटर टाइटन को बुला देती है और काउंटर टाइटन इसे मारता तो है ही, लेकिन इसे अपने साथ भी ले जाता है उसे मारने के लिए। और तभी skibidi बेस से एक हाइब्रिड डिटेक्टिव सा दिखने वाला टॉयलेट बाहर आ जाता है और अल्फा फीमेल को अपनी टीम में लेने के लिए इनडायरेक्टली कन्विंस करने लगता है। तभी एपिसोड भी एंड हो जाता है। एंड एपिसोड छत्तीस स्टार्ट होते ही हमें skibidi बेस दिखाई देता है। एंड तभी Titan T V man and skibidi scientist toilet भी आ जाते हैं और इस पूरे नज़ारे को लियो एंड सूजी आराम से देख रहे होते हैं। एंड तभी titan T V man skibidi scientist से बोलता है तुम्हारा समय आ गया है।
कि
बट तभी हमें अंदर का सीन दिखाया जाता है, जहां plunger cameraman skibidi toilet की ठुकाई कर रहा होता है। एंड तभी वहां लावा टॉयलेट की एंट्री भी हो जाती है। बट ये लोग जैसे तैसे करके वहां से निकल लेते हैं। पर जैसे ही ये लोग वहां से थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं कि तभी वहां एक अपग्रेडेड हाइब्रिड टॉयलेट आ जाता है, जो अपनी आंखों से लेजर लाइट निकाल के सबको मारने लगता है। और तभी ब्लैक कैमरा वुमेन भी इस पर अटैक कर देती है, जिसके बाद ये टॉयलेट पगला जाता है, इधर उधर अटैक्स करने लगता है। लेकिन तभी चीफ क्लॉक वुमेन आकर इसे फ्रीज कर देती है एंड ब्लैक कैमरा वुमेन इसे लात मार के नीचे फेंक देती है। फिर ये लोग आगे बढ़ते हैं एक और रूम की तरफ, जहां हमें विलियम, लियो और उनकी पूरी अलायंस दिखती है। और इन लोगों ने चीफ ड्रिल वुमेन को अपनी लेजर के अंदर बंद करके रखा होता है। एंड बिली इन सबसे बोलता है कि इस जगह तुम्हारी कब्र जल्दी बनने वाली है। लेकिन तभी लास्ट में हमें ये भी दिखता है कि टाइटन ड्रिल मैन वापस आ चुका है। एपिसोड सैंतीस के शुरू होते ही हमें बिली दिखता है, जो कि बहुत ज़्यादा ऊधम मचा रहा होता है। तभी मिनी स्पीकर मैन बहुत तेज़ बिली को रोकने जाता है, लेकिन बिली कहाँ किसी की सुनता है, इसलिए वो उसे फेंक देता है। और इतने में ही बिली प्लंजर कैमरा मैन पर अटैक कर देता है। और तभी पता नहीं क्यों पर एक skibidi हाइब्रिड toilet बिली को ही मारने लगता है। अगर तुम लोगों को पता है तो कमेंट करके जरूर बताना। इतने में ही ब्लैक कैमरा वुमेन भी बिली पर अटैक कर देती है, लेकिन अब वो साइंटिस्ट टॉयलेट इन सब पर हमला करना शुरू कर देता है। लेकिन यहाँ असैसिन ड्रिल मैन बहुत ही तेज भागता हुआ आता है और skibidi toilet में किसी निंजा की तरह बहुत तेज वार करता है। लेकिन असैसिन ड्रिलमैन को विलियम पकड़ लेता है और उस पर अपनी हेलुसिनेशन गैस छोड़ देता है, जिससे अब असैसिन ड्रिलमैन को हेलुसिनेशन होने लगते हैं। एंड एपिसोड सैंतीस के पार्ट टू में हमें titan drillman दिखता है। एंड तभी वहाँ titan speakerman and titan cameraman आ जाते हैं और टाइटन स्पीकरमैन तो titan drillman पर अटैक भी कर देता है, बिना ये जाने कि titan drillman उन्हीं की तरफ है। लेकिन जैसे ही लोगों को ये पता चलता है कि titan drillman हमारी तरफ है, तभी ये तीनों अपने अगले एनिमी के पास चले जाते हैं। और वहीं हमें दूसरी तरफ दिखाया जाता है कि titan T V man skibidi scientist लड़ाई कर रहे होते हैं और तभी कुछ skibidi helicopter titan T V man पर मिसाइल फायर करने लगते हैं। लेकिन titan टीवी मैन अपना पोर्टल खोल देता है, जिससे वो सब कहीं और टेलीपोर्ट हो जाते हैं। एंड तभी वहाँ titan cameraman आ जाता है, लेकिन उस पर कुछ skibidi टॉयलेट्स हमला करने लगते हैं।
और तभी पीछे से लियो लियो भी अपनी गन लोड करता हुआ आ जाता है। ये सब चल ही रहा होता है कि तभी टाइटन स्पीकर मैन एक skibidi म्यूटेंट से लड़ाई करने लगता है एंड तभी titan drillman की भी एंट्री हो जाती है और ये दोनों एक दूसरे की तरफ भागते हैं बिल्कुल ट्रांसफॉर्मर्स की तरह। मजाक से हटके ये सीन बहुत ही ज्यादा तगड़ा था। एंड फिर हमें दूसरी जगह फोटो कैमरामैन दिखता है जो कि उस इंसानी बच्ची को बचा रहा होता है सीपेन गधे से, क्योंकि सीपेन चोमू को ये लगता है कि इंसान ही सारी प्रॉब्लम्स की जड़ है। खैर वैसे रियल लाइफ में देखा जाए तो ये बात सच है, लेकिन सीपेन भाई इस बेचारी बच्ची ने तेरा क्या बिगाड़ा। एंड फोटो कैमरामैन सीपेन को बहुत समझाता है, लेकिन सीपेन बोलता है कि उसके पास इमोशंस नहीं है और अपनी अलग ही बातें बताने लगता है। जब फोटो कैमरामैन उस बच्ची को छोड़ने के लिए ज्यादा ही जिद करता है तो चूतिया सीपेन उसे भी मार डालता है। इतने में ही वो बच्ची सीपेन से बच के वहां से भाग निकलती है। एपिसोड अड़तीस के स्टार्टिंग में ही हमें दिखता है कि titan speaker man and titan drill titan mutated horror toilet से लड़ रहे होते हैं एंड ये titan drillman का गला काटने ही वाला होता है।
man है
drillman बच जाता है, लेकिन फिर titan drillman इस हॉरर टॉयलेट को जमीन के नीचे खींच लेता है एंड टाइटन स्पीकर मैन इसका गला काटने के लिए अपनी कुल्हाड़ी मारता है, लेकिन ये उसे अपने मुंह से पकड़कर तोड़ देता है।
है
और वहीं दूसरे सीन में हमें दिखता है टाइटन टीवी मैन जो कि साइंटिस्ट टॉयलेट से लड़ाई कर रहा होता है, जहाँ पर टाइटन टीवी मैन पर रीएनिमेन skibidi डॉग्स अटैक कर देते हैं, लेकिन टाइटन टीवी मैन इन सबको तो पेल देता है, लेकिन तभी लियो एंड सूजी मिलकर टाइटन टीवी मैन पर अपनी गन से अटैक कर देते हैं और टाइटन टीवी मैन वहीं फ्रीज हो जाता है और तभी रीएनिमेन skibidi डॉग्स उसे नोच नोच कर तोड़ने लगते हैं, लेकिन टाइटन टीवी मैन उन सबको दूर फेंक देता है और साइंटिस्ट टॉयलेट को जान से मार देता है।
है मैन है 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 है
टाइटन टीवी मैन उसकी बॉडी के अंदर से निकली हुई साइंटिस्ट को भी मसलने वाला ही होता है, तभी सूजी दोबारा गन को लोड कर देती है एंड टाइटन टीवी मैन को फ्रीज कर देती है।
बट
तभी इस खेल में एंट्री हो जाती है titan pencil women की, जो कि एकदम न्यू कैरेक्टर है skibidi toilet multiverse में।
की
एंड जैसे ही वो आती है तभी ये सारे skibidi agent Suzy and Leo घबरा जाते हैं और ये सब भागने के लिए बोलते हैं, लेकिन टाइटन पेंसिल वुमेन सारे skibidi helicopters and reanimate skibidi toilets को उनकी औकात दिखा देती है।
में हैं। है।
एंड बस यही था आज की इस वीडियो में। चैनल को पहली बार देखा है तो सब्सक्राइब जरूर कर देना मेरे भाई। एंड मैं मिलता हूँ तुमसे अपनी किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।